नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि भारत और Australia के बीच खेले जाने वाले World cup की महामुकाबला अब कुछ ही घंटे बाद शुरू हो जाएगी और इस महामुकाबला की शुरू होने से पहले ही भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने Australia के खिलाफ खतरनाक प्लेइंग इलेवन का ऐलान भी कर दिया था। लेकिन दोस्तों, इस मुकाबले की शुरू होने से पहले ही भारतीय टीम के लिए एक बहुत बड़ी बुरी खबर निकलकर सामने आ रही है। ऐसे में दोस्तों, भारतीय टीम के सिलेक्टर और रोहित शर्मा घंटों माथा पेची के बाद आखिरकार Australia को धूल चटाने के लिए रोहित शर्मा ने खतरनाक प्लेइंग इलेवन का ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि Australia के खिलाफ खेले जाने वाले World cup से पहले भारतीय टीम के खतरनाक ओपनर और 2023 के भारतीय टीम के नींव को बिना चाहते हुए भी रोहित शर्मा को पहले मुकाबले से बाहर करना पड़ा। और ऐसे में दोस्तों, सेलेक्टर के पास उसके जगह किसे मौका दिया जाए, इस पर घंटों बहस छिड़ने के बाद अब पहले मैच के लिए प्लेइंग इलेवन का ऐलान भी कर दिया गया है। तो दोस्तों, यह मुकाबला 8 अक्टूबर को चेन्नई के चेपक क्रिकेट ग्राउंड में भारत और Australia के बीच खेला जाना है और यह मुकाबला रविवार दोपहर दो बजे से शुरू हो जाएगा और टॉस भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बजे होगा। तो दोस्तों, यह मुकाबला में भारतीय टीम को Australia टीम को हराना इतना आसान नहीं होगा, इसलिए दोस्तों पूरा रणनीति के साथ प्लेइंग इलेवन में बड़ा बदलाव करते हुए ऐलान कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं शुभमन गिल के बाहर होने के बाद भारतीय टीम के खतरनाक प्लेइंग इलेवन को। तो दोस्तों, Australia के खिलाफ खेले जाने वाले मैच के लिए भारतीय टीम की शुरुआत हमें रोहित शर्मा और ईशान किशन करते नजर आएंगे, क्योंकि दोस्तों शुभमन गिल डेंगू की वजह से अनफिट हैं, इसलिए इसे कुछ समय के लिए टीम इंडिया से बाहर कर दिया गया है। और अभी कुछ दिन तो शुभमन गिल को प्रैक्टिस सेशन से भी बाहर कर दिया गया था। लेकिन दोस्तों, ज्यादा चिंता करने की बात नहीं है और अगले मुकाबले के लिए शुभमन गिल फिट हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, Australia के खिलाफ रोहित शर्मा और ईशान किशन ही पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे। अभी हाल में ही दोनों ही रोहित शर्मा और ईशान किशन का फॉर्म जबरदस्त चल रहा है। शुभमन गिल के नहीं होने पर भी भारतीय टीम को अच्छी शुरुआत मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों ईशान किशन भी कई मौका में ओपनिंग करते हुए अच्छी पारी खेलकर टीम इंडिया को मजबूत स्थिति में ले गए हैं और यह ओपनर भी करते हैं। तो दोस्तों, पहले मुकाबला के लिए रोहित शर्मा और ईशान किशन ही हमें खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं इसके अलावा तीसरे नंबर पर दुनिया का नंबर वन बल्लेबाज किंग कोहली पारी को संभालेंगे। जी हां दोस्तों, तीसरे नंबर पर विराट कोहली Australia के खिलाफ खेलेंगे और विराट कोहली को ये पिच काफी सूट भी करती है। ऐसे में विराट कोहली से अच्छी पारी की उम्मीद की जा रही है और कोहली अपनी पुरानी लय में भी वापस आ चुके हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि विराट कोहली Australia के गेंदबाजों पर जमकर रनों की बारिश करेंगे। विराट कोहली के अलावा चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर को मौका दिया गया है। दोस्तों, श्रेयस अय्यर ने चौथे नंबर पर काफी अच्छी बैटिंग करते हैं और श्रेयस अय्यर इंजरी से आते ही कमाल का लय को प्राप्त किया है। उनका बैटिंग देखकर ऐसा लगता है कि कभी इंजरी हुआ ही नहीं है और यही परिणाम है कि भारतीय टीम के चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर को मौका दिया गया है।
उसके बाद पांचवें नंबर पर टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में klrahul को मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों klrahul का फॉर्म 2023 में बहुत जबरदस्त चल रहा है और एशिया कप में शतक जड़ने के बाद klrahul का कॉन्फिडेंस लेवल और भी बढ़ गया है। और Australia के खिलाफ klrahul कप्तानी भी किया था, जिसमें तीन ओडीआई सीरीज के मैचों में दो एक से कब्जा भी किया था। और उसके बाद रोहित शर्मा ने छठवें नंबर पर Australia को कुचलने के लिए टीम इंडिया के उप कप्तान हार्दिक पांड्या को जगह दिया है। और हार्दिक पांड्या टीम का नंबर वन ऑलराउंडर भी है, जो गेंद और बल्ले दोनों से ही खतरनाक प्रदर्शन करते हैं। बल्ले से लंबे लंबे शॉट और गेंद में तेज तर्रार गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं। और Australia के खिलाफ इस मुकाबले में हार्दिक पांड्या से काफी उम्मीद है कि वे कमाल करके दें। वहीं सातवें, आठवें और नौवें नंबर के लिए रोहित शर्मा ने तीन प्रमुख स्पिनर को मौका दिया है, क्योंकि दोस्तों चेन्नई के चेपक स्टेडियम की पिच स्पिनर को काफी सपोर्ट करती है, इसलिए भारतीय टीम तीन स्पिनर के रूप में रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव को Australia टीम की बल्लेबाजों को अपनी फिरकी की जाल में फंसाने के लिए मैदान पर उतारने वाली है। रविंद्र जडेजा और आर अश्विन तो टीम के प्रमुख ऑलराउंडर हैं, जो टीम को जब जब जरूरत पड़ती है बल्ले से तब तब इन दोनों ने अच्छी खासी बैटिंग करके दिया है। वहीं दसवें और ग्यारहवें नंबर पर टीम में दो प्रमुख तेज तर्रार गेंदबाजों को शामिल किया गया है, जो अभी खतरनाक फॉर्म में चल रहे हैं। दसवें नंबर पर मोहम्मद सिराज खेलते नजर आएंगे। मोहम्मद सिराज की जलवा तो आपने एशिया कप 2023 में देखा ही होगा, अच्छे अच्छे बल्लेबाजों की कमर तोड़ते हुए और विशेषकर फाइनल में श्रीलंका को अच्छी तरह सबक सिखाया था। वहीं ग्यारहवें नंबर पर टीम के यॉर्कर के जादूगर और death over specialist Boom Boom Bumrah खेलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों Australia के खिलाफ रोहित शर्मा ने इसी प्लेइंग 11 के साथ 8 अक्टूबर को मैदान में उतरने वाली है।